Students, welcome back to lesson number five Gunavati Kanya part 2 standard 10th subject Sanskrit. Students, हमने देखा कि कांची नगर में शक्ति कुमार नाम का एक सेठ का पुत्र था। तो जब वो अपनी लाइफ में 22 इयर्स का हो जाता है, तब उनको एक चिंता होती है कि पत्नी के बिना और अच्छे गुण की पत्नी के बिना सुख कैसे होगा, तो मैं गुणियल पत्नी कैसे प्राप्त करूँगा। बहुत सोचने के बाद वो वस्त्र के अंत में एक प्रस्थशाली यानी कि डांगर वो लेके पत्नी को ढूँढने के लिए अलग अलग देश में घूमता रहता है और एक बार कावेरी नदी के किनारे आता है। वहाँ पे कुएँ के ऊपर एक लाइट ऑर्नामेंट्स पहने हुए लड़की को देखता है और उनको देख के वो सोचने लगता है और आकर्षित हो जाता है कि आ, मेरा हृदय है उसमें आकर्षित हो गया है, तो एक काम करता हूँ, उनकी परीक्षा करके विवाह का प्रस्ताव करता हूँ और उनकी सम्मति होगी तब उनके साथ विवाह करूँगा। और वो उनके पास जाके विनयपूर्वक बोलता है कि क्या तुझ में एक प्रस्थ यानी कि टू के जी राइस यानी कि डांगर से विविध वानगी बना के मुझे खिलाने की कुशलता है। तब वो लड़की है उसने हाँ बोला और एक प्रस्थ जितना धान्य जो शक्ति कुमार ने दिया वो लेके उनकी याचना अनुसार करने के लिए रेडी हो गई। अभी हम देखेंगे नेक्स्ट पैराग्राफ में। ततः आदौ सा बुद्धिमती कन्या तान शालीन प्रथमम् आतपे तप्तवती। ततः समायां परिशुद्धायां भूमौ तान् अघट्टयत्। अनेन तुषेभ्यः तण्डुलाः पृथक् सज्जाताः। ततः आदौ सा बुद्धिमती कन्या, बुद्धिमती कन्या इंटेलिजेंट गर्ल, ततः then शालीन, शालीन means the paddy, आतपे means in the sun, तप्तवती heated. Then first that intelligent girl heated the paddy in the sun. ततः समायां परिशुद्धायां भूमौ तान् अघट्टयत्। ततः then समायां परिशुद्धायां भूमौ means ground, भूमौ means ground, समायां परिशुद्धायां on the flat or even ground, अघट्टयत् ground. Then she ground them on the flat or even ground. अनेन तुषेभ्यः तण्डुलाः पृथक् सज्जाता। अनेन as a result of this तुषेभ्यः तण्डुलाः पृथक् सज्जाताः। The rice grains were separated from the husk. Now I will repeat this translation. Then first that intelligent girl heated the paddy in the sun. Then she ground them on the flat or even ground. As a result of this, the rice grains were separated from the husk. Next, तण्डुलान् सम्प्राप्य सा तुषान् भूषणानां मार्जनार्थं स्वर्णकाराय विक्रेतुं धात्रीम् अकथयत्। तस्मात् यत् धनं मिलति तेन काष्ठानि आहर इति च धात्रीं निवेदितवती। तण्डुलान् सम्प्राप्य rice grain, having obtained the rice grain, सा तुषान् भूषणानां मार्जनार्थं स्वर्णकाराय विक्रेतुं धात्रीम् अकथयत्। धात्रीं elderly nurse, स्वर्णकारायां means the goldsmith, भूषणानां मार्जनार्थं cleaning the ornaments. She told the elderly nurse to sell the husk to the goldsmith for cleaning the ornaments. तस्मात् यत् धनं मिलति she तेन काष्ठानि आहर इति च धात्रीं निवेदितवती। She told the elderly nurse to bring Firewood. Kastani means firewood with the money. Dhanam means with the money she would get. She told the elderly nurse to bring firewood with the money she would get. Now I will give the translation. Having obtained the rice grains, she told the elderly nurse to sell the husk to the goldsmith for cleaning the ornaments. She told the elderly nurse to bring firewood with the money she would get. अभी जो गुणवती कन्या है उसने शक्ति कुमार के पास से एक प्रस जितना धान्य ले लिया और वो धान्य को सबसे पहले उसने धूप में रखा और धूप में उसने जो समतल ज़मीन है उसके ऊपर रख के उनको जो है राइस उनको अलग किया और उसमें से उसने जो राइस निकाले और उसके बाद जो कचरा निकला वो अपनी दासी को बोला कि ये सोनी को दे के आ, वो सोनी ऑर्नामेंट साफ करने के लिए लेता है और उसमें से तुझे जो धन देगा उससे तू लकड़ियाँ खरीद के लेके आ। नेक्स्ट, धात्री काष्ठानि आनीतवती तदनन्तरं सा तण्डुलान् असकृत् जलेन प्रक्षालितवती उष्णीकृते जले च तान् प्रक्षिप्तवती। अल्पीयसा कालेनैव तण्डुलाः सिद्धाः सञ्जाताः। ततः इन्धनानि जलेन शमयित्वा कृष्णाङ्गारानपि तदर्थिभ्यः प्रेषयित्वा यत् धनं लब्धं तेन धनेन साकं द्रुतं दधितैलं च क्रीतवती। तेन च सा विविधानि व्यजनानि सम्पादितवती। अभी जो दासी है वो लकड़ियाँ लेके आई और उसके बाद उसने वो गुणवती कन्या को दिया। तब गुणवती कन्या ने जो लकड़ियाँ से चूल्हा जलाया और वो जो राइस था उनको अच्छे पानी से धो के गर्म पानी में उबालने के लिए रखा। इससे थोड़े ही समय में जो भात बोलते हैं, राइस बोलते हैं, वो रेडी हो गया और उसने जो ईंधन है वो लकड़ियाँ जलाई थी उसमें से कृष्णांगाराम मीन्स जो कलसा बोलते कॉल बोलते हैं, वो लिया और उससे उसने जो धन, उसको भी बेच के जो धन मिला, उससे दासी को बोला कि साग, दही, दूध, दही, तेल और घी खरीद के लेके आ। और उससे उसने अलग अलग भोजन की सामग्री यानी कि वानगी बनाई। Now I will give the translation. Dhatri काष्ठानि आनीतवती the elderly nurse brought the wood. तदनन्तरं सा तण्डुलान् असकृत् जलेन प्रक्षालितवती। Then तदनन्तरं then सा तण्डुलान् असकृत् जलेन असकृत् जलेन means hot water water तण्डुलान् rice जलेन प्रक्षालितवती many times grains washed. She washed rice grains many times and उष्णीकृते जले च तान् प्रक्षिप्तवती. Put them in the उष्णीकृते जलेन hot water. In a short time, अल्पीयसा in a short time, तण्डुलाः सिद्धाः सज्जाता. The rice were cooked. ततः इन्धनानि जलेन शमयित्वा कृष्णाङ्गारानपि तदर्थिभ्यः प्रेषयित्वा यत् धनं लब्धं तेन धनेन शाकं धृतं दधितैलं च क्रीतवती। ततः इन्धनानि then having extinguished means burning pieces of wood with water and with whatever money she got by sending the calls to those who needed them, जिनको ज़रूरत थी उनको दिया and she bought vegetables, sakam means vegetables, dhrutam ghee, dadhi, ghee oil and curd, dadhi means curd and tailam oil. तेन स च विविधानि व्यञ्जनानि सम्पादितवती and with it she prepared various dishes. Now I will repeat this translation. The elderly nurse brought the wood.
Then she washed the rice grains many times and put them in the hot water. In a short time, the rice were cooked. Then, having extinguished means burning pieces of wood with water and with whatever money she got by sending the calls to those who needed them, she bought vegetable, ghee, oil and curd, and with it she prepared various dishes. Next, सम्पन्ने आहारे सा कन्या धात्रीमुखेन अतिथये प्रथमं स्नातुं निवेदितवती। ततः स्नानशुद्धाय तस्मै अतिथये सा पेयोपहार पूर्वं भोजनं द्रुतसहितम् ओदनं व्यजनं च अयच्छत्। संपन्ने आहारे means when the food was ready, सा कन्या धात्रीमुखेन अतिथये the young girl प्रथमं स्नातुं निवेदितवती। The young girl asked the guest through the elderly nurse to take a bath. अभी जब भोजन रेडी हो जाता है तब जो कन्या है वो दासी को बोलती है कि अतिथि को बुला के लेके आओ और सबसे पहले उनको स्नान करने के लिए बोलो। ततः स्नान शुद्धाय तस्मै अतिथये सा पेयोपहार पूर्वं भोजनम द्रुत सहितम ओदनम व्यजनम च अयच्छत्। उनके बाद स्नान करने के बाद जब अतिथि रेडी हो जाए तो उनको उसने अलग-अलग जो भोजन बनाया था वो दिया और घी के साथ भात भी उनको दिया है, राइस भी दिया और विविध वानगी उसने अतिथि को दी है। ततः स्नान शुद्धाय, then the guest who had cleaned himself by taking bath, she gave rice and other dishes. पेयोपहार पूर्वं भोजनम द्रुत सहितम ओदनम and व्यंजनम च अयच्छत्। For other dishes with ghee after first offering beverage and snacks.
Now I will repeat this translation. When the food was ready, the young girl asked the guest through the elderly nurse to take a bath. Then to the guest who had cleaned himself by taking bath, she gave rice and other dishes with ghee after first offering beverage and snacks. Next, मध्ये मध्ये सा भोज्यादीनां विविधानां पदार्थानां वर्णनं कृत्वा अतिथेः भोजनं रुचिम् अपि अवर्धयत्। भुक्ते तु तस्मिन् अतिथौ तया ताम्बूलस्य अपि व्यवस्था कृता। एवं स्वकीयया गुणसम्पदा प्रस्थपरिमितेन धान्येन विविधानि व्यञ्जनानि विरचितवतीं कन्यां प्रति समाकृष्टः शक्तिकुमारः विवाहस्य प्रस्तावं कृतवान्। कन्यया स्वीकृते प्रस्तावे तां विधिवत् उपम उपयम्य स्वनगरम् अनयत्। मध्ये मध्ये in between the young girl सा the young girl भोज्यादीनां विविधानां पदार्थानां वर्णनं कृत्वा even whetted the guest desire for the meal by describing the various food items and other things. जब अतिथि खाने के लिए बैठता है तब जो यंग गर्ल है वो अतिथि की भोजन की रुचि में रुचि बढ़े उसके लिए विविध जो वानगी बनाई है उनका वर्णन भी करती है। In between the young girl even whetted the guest desire for the meal by describing the various food items and other things. भुक्ते तु तस्मिन् अतिथौ तया ताम्बूलस्य अपि व्यवस्था कृता। अभी जो गर्ल है उसने अतिथि के भोजन के बाद तांबुल यानी कि मुखवास की भी व्यवस्था की है। तो when the guest had finish with the meal the arrangement of a betel was also made by her. एवं स्वकीयया गुणसम्पदा प्रस्थपरिमितेन धान्येन विविधानि व्यञ्जनानि विरचितवती कन्यां प्रति समाकृष्टः शक्तिकुमारः विवाहस्य प्रस्तावं कृतवान्। अभी शक्ति कुमार उनकी एक प्रस्थ जितना धान्य दिया था वो उससे विविध वानगी बनाने वाली कन्या के ऊपर आकर्षित हो जाता है और उस उसके सामने विवाह का प्रस्ताव करता है।
In this way Shakti Kumar was attracted. समाकृष्ट means attracted to the young girl who prepared various dishes with only one prastha of paddy, using her wealth of qualities, made a proposal of marriage when कन्यया स्वीकृते प्रस्तावे तां विधिवत उपयम्य स्वनगरम अनयत। और कन्या ने उनका प्रस्ताव स्वीकार किया और उनके साथ विवाह करके अपने नगर में लेके जाता है। When the proposal was accepted by the young girl, marrying her according to rites, Shakti Kumar took her to his own city. Now I will repeat this translation. In between, the young girl even witted the guest's desire for the meal by describing the various food items and other things. When the guest had finished with the meal, the arrangement of a betel was also made by her. In this way, Shakti Kumar was attracted to the young girl who prepared various dishes with only one prasth of paddy. Using her wealth of qualities, made a proposal of marriage. When the proposal was accepted by the young girl, marrying her according to rites, Shakti Kumar took her to his own city. Next exercise. बुद्धिमती कन्या शालीन कुत्र तप्तवती? एमसीक्यू। तो बुद्धिमती कन्या है, उसने डांगर को कहाँ तपाया था? तो आ तपे, ख आ तपे मीन्स धूप में तपाया था। तुषान विक्रिय धात्रीम किन आनीतवती? जो राइस को अलग किया, उसका जो कचरा निकला उससे धात्री यानी कि दासी ने क्या खरीदा? काष्ठानि। ख। कन्या धात्री मुखेन अतिथिं प्रथमं किम निवेदितवती? कन्या ने दासी को अतिथि अतिथि को पहले क्या करने के लिए बोला? स्नानाय। ग स्नानाय। ईंधनानि जलेन शमयित्वा कन्या किम प्राप्तवती? ईंधन जो था लकड़ा, उन उनके ऊपर पानी डाल के कन्या ने क्या प्राप्त किया?
कृष्णांगारान, क कृष्णांगारान यानी कि कॉल। भोजनान्ते कन्यया कस्य व्यवस्था कृता? भोजन के अंते कन्या ने किसकी व्यवस्था की थी? तांबूलस्य, ख तांबूलस्य। स्टूडेंट्स, आपको ये चैप्टर समझ में आया और उनका ट्रांसलेशन है वो आपको नोटबुक में लिखना है और साथ में जो क्वेश्चन आंसर्स है वो भी नोटबुक में लिखना है और अदर एक्सरसाइज वो आप लोग टेक्स्ट बुक में लिख सकते हो। Thank you.